चलिए chapter number three, chapter number three exempted income, इसमें से भी थ्योरी बहुत सारी आती है, फटाफट से कंप्लीट कर लेते हैं चैप्टर नंबर थ्री। ऑल्दो हमने पहले कर भी लिया था, लेकिन मैं फिर दोबारा बता दूं, चैप्टर नंबर आपका थ्री। सर आ जाइए चैप्टर नंबर थ्री, कहता है what is the agriculture income, how treated as a tax purpose. Tax purpose के लिए क्या है? तो सर यहाँ पे आपके थ्योरी सारे मेंशंस हैं और उस थ्योरी के अकॉर्डिंगली चल लेते हैं। तो एग्रीकल्चर इनकम होते हैं हमारे तीन तरीके से, ध्यान से सुनते जाइएगा, पीछे यहाँ पे डिटेल नहीं लिखा हुआ लेकिन मैंने थ्योरी के अंदर डिटेल में कराया हुआ है। एग्रीकल्चर इनकम तीन सेक्शन डिफाइन करता है, two one A, two one B, two one C. एक हमारा सेक्शन क्या बोलता है सर, हमारा सेक्शन बोलता है अगर आपका रेंटल इनकम आता है एग्रीकल्चर से, ए बोलता है रेंटल इनकम अगर एग्रीकल्चर लैंड से आ रहा है तो वो भी एग्रीकल्चर इनकम माना जाएगा। बी बोलता है सर आपको दो एक्टिविटी करना है, बेसिक और सब्सिक्वेंट, दोनों एक्टिविटी आपने किया, जैसे प्लगिंग करना और आपका हार्वेस्टिंग करना, दोनों एक्टिविटी किया तो एग्रीकल्चर इनकम है। अगर बेसिक एक्टिविटी किया तब भी एग्रीकल्चर इनकम है, लेकिन सिर्फ सब्सिक्वेंट एक्टिविटी करते हो तो एग्रीकल्चर इनकम नहीं है। थर्ड, अगर आपने एग्रीकल्चर एक्टिविटी पे कोई हाउस प्रॉपर्टी बनाया हुआ और वो हाउस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल हो रहा है उस फसल, उस आपके फूड को क्या करने के लिए, उसमें स्टोर करने के लिए, या उस हाउस प्रॉपर्टी का यूज हो रहा है एज अ ड्वेलिंग हाउस, तो उससे आने वाला रेंटल इनकम भी एग्रीकल्चर इनकम माना जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा अगर एग्रीकल्चर इनकम लेट पेमेंट अगर या फिर एक्स्ट्रा चार्जेस आपने किसी भी एग्रीकल्चर के उससे रेंट के बदले रिसीव किया तो वो एग्रीकल्चर इनकम नहीं माना जाएगा। तो पहला एग्रीकल्चर इनकम हमारा खत्म होता है। इसके अंदर आप वो जरूर पढ़ लीजिएगा कि पार्शियल टैक्स वाला जो हमारा यहाँ पे लगता है वो किस तरीके से लगता है, पूरा मैंने वीडियो में कराया हुआ है पिछले में। Treated for income tax purpose के लिए ये सर कंप्लीट होता है एग्रीकल्चर। यहाँ पे आप जाएंगे तो यहाँ पे two one A, two one B सारी चीजों को बता दिया गया है। द बिल्डिंग जो मैंने बताया सारी चीजें इसके अंदर आप ध्यान से बस आपने पढ़ना है सर, पढ़ना है, बस सिर्फ पढ़ना है। चलिए आ जाइए sir question number two. Question number two क्या कहता है, example income where are exempted under section income tax. ऐसे इनकम बताइए जो कि एग्जेम्प्टेड है income tax के अंदर, जिसके ऊपर टैक्स ही नहीं लेंगे। अब यहां पे टैक्स नहीं लेने से मतलब है सर कंप्लीट टैक्स की बात नहीं चल रहा है, कुछ पार्ट टैक्सेबल कुछ पार्ट एग्जेम्प्ट, वो भी यहां पे कवर्ड हो जाएगा। जैसे पहला इनकम एग्रीकल्चर इनकम सरकार ने पूरी तरीके से वेव ऑफ किया है वो सेक्शन टेन टू के अंदर, लेकिन कई बार टैक्सेबल भी हो जाता है तो ये नहीं होगा। इसके बाद टेन वन में टेन टू के अंदर क्या कहता है sir, sum receive H U F. Hindu undivided family है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली ने क्या करा, अपने बेटे को अपनी सारी वसीयत, अपनी सारे जायदाद ट्रांसफर कर दिया, अपने मेंबर को ट्रांसफर कर दिया, तो वो भी इनकम आपका एग्जेम्प्टेड होगा। ऐसा नहीं कि उसके बेटे को उसको टैक्स देना पड़ेगा। तो एक तो ये सेकंड पॉइंट हो गया। Third point, share profit partnership firm. Sir अगर कोई भी पार्टनर ना प्रॉफिट कमाता है तो प्रॉफिट तभी निकलता है और तभी बढ़ता है पार्टनर में, पहले उस प्रॉफिट के ऊपर टैक्स दे दिया जाता है, फिर जो बचता है वो पार्टनर्स आपस में बांट लेते हैं। तो प्रॉफिट के ऊपर ऑलरेडी टैक्स लग गया, तो पार्टनर के हाथ में जब जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, फुल्ली एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स, उसके ऊपर टैक्स नहीं देना sir. Value of leave travel concession, leave travel concession salary से रिलेटेड है सर। लीव ट्रेवल कंसेशन क्या होता है, जब कभी भी आप घूमने के लिए जाते हो, ब्लॉक मिलता है यहाँ पे, मैं चार ब्लॉक का, का होता है, दो ब्लॉक को हम इकट्ठा कर सकते हैं। सिंपल सी बात है, अगर आप कहीं भी घूमने जाते हो इंडिया के अंदर और एम्प्लॉयर आपको पैसे दे रहा है, उसे बोलते हैं लीव ट्रेवल कंसेशन, एलटीसी भी बोलते हैं। घूमने जाना है कैसे आपको सर? इकोनॉमिक क्लास आप हवाई जहाज से जा सकते हो, ट्रेन आप फर्स्ट एसी से जा सकते हो, बस डिलक्स से जा सकते हो, जितना भी खर्चा होगा आप जा सकते हो। आपको कौन कौन अलाउड है? सेल्फ, स्पाउस और दो बच्चे, दो ही बच्चे जाएंगे घूमने के लिए, उससे ज्यादा बच्चे अलाउड नहीं है। उसके लिए जो भी पैसा मिलता है वो सारा का सारा एग्जेम्प्ट होता है, उसके ऊपर टैक्स नहीं लगता है। तो आपका लीव ट्रेवल कंसेशन मैं फटाफट बताता जा रहा हूं, बस आपको समझना पड़ेगा। इसके बाद अलाउंसेस परक्विजिट सेक्शन दस सात का अलाउंसेस परक्विजिट, जैसे अलाउंसेस और परक्विजिट्स पेड, अलाउंसेस और perquisites paid outside India by the government senior government citizen. Indian embassy में जो काम करता है, मान लेते हैं जो हमारा यूएस में हमारा इंडियन एम्बेसी बना हुआ है, वहां पे जो काम कर रहे हैं तो उसको any kind of perquisite, any kind of allowances सारा का सारा क्या कर दिया जाता है, एग्जेम्प्ट कर दिया जाता है। दूसरा सर आपका जो सुप्रीम कोर्ट के होते हैं, कहता है कि आ, इसमें लिखा नहीं लिखा, any allowance and perquisite paid allowed outside India by government citizen of India, आपका rendering service India exempted from tax. और ये भी याद रखिएगा सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं उनको भी सारे अलाउंसेस क्या हो जाते हैं, एग्जेम्प्टेड, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो। इसके बाद सर क्या है, अंडरग्राउंड अलाउंसेस सोलह सौ रुपए रिसीव होता है, बाकी का टैक्सेबल हो जाता है। यानी एक ऐसे अलाउंसेस जो कि कुछ हद तक आ, होता है, दूसरा पार्ट टैक्सेबल हो जाता है। मतलब जैसे चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेस पूरी पे आएंगे हम, इसको मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, जो सैलरी से रिलेटेड है सैलरी के जगह पे भेज दिया और बाकी सारा इसी के अंदर आ जाएगा। आपका स्कॉलरशिप आपको जो भी मिलता है गवर्नमेंट की तरफ से वो भी आपका एग्जेम्प्ट हो जाता है। Pension receive by the certain आपका विनर्स गैलेंट्री अवार्ड, जिनको गैलेंट्री अवार्ड मिलता है अगर उनको पेंशन मिलता है, या फिर ऑन ड्यूटी जिनकी डेथ हो जाती है आर्म फोर्स के अंदर है उनको भी पेंशन मिलता है, वो भी क्या हो जाता है सर, एग्जेम्प्ट हो जाता है। Amount receive from statutory provident fund वो भी क्या होगा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। नो इनकम हो गए सर, ध्यान दीजिएगा, इसके बाद आगे की इनकम वही चल रही है। तो सर अगर मैं इनकम की बात करूं, फटाफट से क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। एग्रीकल्चर इनकम और Hindu undivided agriculture income, Hindu undivided family को जो भी पैसा मिलेगा या फिर जो भी डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो एग्जेम्प्ट है। और इसके बाद प्रॉफिट पार्टनरशिप फर्म में जो मिलता है वो एग्जेम्प्टेड है। इसके अलावा जितने भी हमारे सैलरी के अंदर जितने भी डिडक्शन मिलते हैं, एग्जेम्पशन मिलते हैं, वो भी हमारा एग्जेम्प्टेड है। इंडिया के बाहर जो काम कर रहा है उनको जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है इंडियन गवर्नमेंट को, वो भी एग्जेम्प्टेड है सर। इसके साथ साथ हमारा आगे देखा जाए तो लीव ट्रेवल कंसेशन भी एग्जेम्प्टेड है सर। पर्सन रिसीव सर्टेन आपका जो गैलेंट्री अवार्ड में पेंशन मिलता है पर्सन को, वो भी हमारा क्या माना जाएगा सर, एग्जेम्प्टेड माना जाएगा। चलिए sir salary chapter number third, हालांकि इसे चैप्टर नंबर थर्ड नहीं बोलिएगा, इसमें से सैलरी के बेसिस पे भी क्वेश्चन आ सकता है, एग्जेम्प्टेड इनकम पे भी आ सकता है। तो ध्यान से पढ़ते हैं, इससे पूरा सैलरी भी रिवाइज हो जाता है sir. Discuss the provision income tax regarding the gratuity under the section ten ten gratuity. तो सर ग्रेजुएटी की बात करें तो ग्रेजुएटी दो तरीके के होते हैं, एक होता है कवर्ड, एक होता है अनकवर्ड। कवर्ड और अनकवर्ड का रूल अलग अलग है।
कवर्ड और अनकवर्ड, गवर्नमेंट एम्प्लॉय को अगर ग्रेजुएटी मिलता है तो फुल्ली एग्जेम्प्ट हो जाता है, अगर अदर देन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलता है ग्रेजुएटी तो उस सिचुएशन के अंदर वो टैक्सेबल हो जाता है। लेकिन अगर किसी की डेथ हो जाती है तब भी वो क्या माना जाता है, एग्जेम्प्टेड ही माना जाएगा। लेकिन during the job after five year वो निकालता है तो वो फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा। अदर देन गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए कितना टैक्सेबल है सर, वहां पे लिमिट है बीस लाख रुपए। पहला लिमिट सर एक्चुअल रिसीव, दूसरा लिमिट सर बीस लाख रुपए, तीसरा लिमिट सर क्या आता है सर, तीसरा लिमिट आ जाता है यहाँ पे पंद्रह बटे में छब्बीस, मैं कवर्ड की बात कर रहा हूं, पंद्रह बटे में छब्बीस इंटू में लास्ट ड्रॉन सैलरी इंटू में नंबर ऑफ कंप्लीटेड ईयर आपका इन एक्सेस ऑफ सिक्स मंथ। तो ये हमने सैलरी के अंदर देखा हुआ है, तो ये हो गया ग्रेजुएटी कवर्ड। अनकवर्ड में बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है सर। अनकवर्ड के अंदर क्या आता है हमारा, अनकवर्ड के अंदर आता है एक्चुअल रिसीव पंद्रह बटे में तीस आ जाता है, एवरेज सैलरी इंटू में number of completed year ignore fraction, जो भी इनमें से लोअर होगा वो आपका एग्जेम्प्ट माना जाएगा। बीस लाख लिमिट है, तो यहाँ पे कवर्ड अनकवर्ड दोनों ही को अच्छे से आपको एक्सप्लेन करना है। जो मैंने लिखा हुआ टेबल चार्ट के अंदर उसी को आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर देना है सर। जैसे कि मैंने इस चार्ट में भी आपको समझाया हुआ है, तो यहां से भी आप करके इजीली बता सकते हो। तो सिर्फ इस चार्ट को आप समझिए और इसे अपनी लैंग्वेज में लिखिएगा तो ये बता सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर। ये था हमारा पूरा टेन मंथ एवरेज, सारी चीजें बता दिया। अगला क्वेश्चन आ जाता है sir, discuss the tax treatment provident fund. Provident fund की बात करते हैं, दो तरीके, वैसे तो काफी तरीके के प्रोविडेंट फंड है, लेकिन यहाँ दो मेनली है आपका recognise provident fund and recognise provident fund, यानी RPF URPF. Recognise provident fund के अंदर क्या होता है, जब हम कंट्रीब्यूशन करते हैं ना तो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन एटीसी में टैक्सेबल हो जाता है, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन बारह परसेंट तक एग्जेम्प्ट हो जाता है। अब इसकी बात कर लेते हैं इंटरेस्ट की। इंटरेस्ट हमारा नाइन पॉइंट फाइव परसेंट तक एग्जेम्प्ट होता है, किसी का भी हो, बाकी फुल्ली क्या हो जाता है हमारा टैक्सेबल। अनरिकॉग्नाइज की बात करते हैं कि जब कंट्रीब्यूट करोगे तो कोई पार्ट टैक्सेबल नहीं है, जब विड्रॉल करोगे तो वहां पे टैक्सेबल हो जाता है। एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन हमारा चला जाता है, कोई टैक्सेबल नहीं है। एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन सैलरी के अंदर टैक्सेबल हो जाता है, उस पर होने वाला इंटरेस्ट, एम्प्लॉय वाला इंटरेस्ट चला जाएगा अदर सोर्स में, एम्प्लॉयर वाला इंटरेस्ट आ जाएगा हमारा सैलरी के अंदर। तो ये हो गया हमारा पीएफ का यानी प्रोविडेंट फंड। तो प्रोविडेंट फंड भी हमारा एक तरीके से एग्जेम्प्टेड इनकम का ही पार्ट है, इस बात का ध्यान रखिएगा, वहां पे भी पूछा जा सकता है, लेकिन आपको जैसे मर्जी याद हो वो आप लिख सकते हैं आरपीएफ और यूआरपीएफ, जो कि मैंने पूरा समझा दिया है, जो बातें थी यहां पे लिखी हुई सब चीजें मैंने बता दिया है। एक्सप्लेन पेंशन। अब पेंशन की बात करते हैं। पेंशन हमारे तीन कैटेगरी में डिवाइडेड है। नंबर वन, पेंशन आपका हो सकता है विद ग्रेजुएटी मिले या हो सकता है विदाउट ग्रेजुएटी मिले। एक होता है फैमिली पेंशन। अगर आपको विद ग्रेजुएटी मिलता है तो वहां पे एग्जेम्पशन लिमिट अलग हो जाती है। क्या सर, retirement के बाद अगर विद ग्रेजुएटी मिलता है तो एक्चुअल रिसीव और वहां पे हो जाता है one by third of full pension, और आपका वहां पे actual receive one by third of full pension. लेकिन अगर हम बात करते हैं विदाउट ग्रेजुएटी मिलता है तो वन बाई थर्ड की जगह पे one by two of full pension और एक्चुअल रिसीव हो जाता है। फैमिली पेंशन में बात करें तो पंद्रह हजार रुपए की लिमिट है और one by third whichever is और actual receive whichever is lower वो क्या हो जाएगा सर, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। ज्यादा डिटेल में इसके ऊपर प्रैक्टिकल भी देखना चाहते हैं ना तो सैलरी वाले चैप्टर जब करेंगे ना तो ये ऑटोमेटिक रिवाइज हो जाएगा। तो मैं उन बच्चों को कहना चाहूंगा सैलरी वाला चैप्टर करोगे फटाफट से यहाँ थ्योरी देखोगे खत्म सर, जिसका सैलरी आता है इसके लिए तो सब बोल रहा होगा सर ये तो हमें पहले से ही सारी चीजें पता है कि करना क्या है।
आ जाते हैं सर इसके बाद फिर ये पूरा का पूरा exempted pension, commuted pension, employ सारी चीजें बताई गई है जो कि मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे बता भी दिया पेंशन के अंदर अनकम्यूटेड है, कम्यूटेड है, फुल्ली टैक्सेबल। अगर अनकम्यूटेड वाला पार्ट है तो फुल्ली टैक्सेबल हो जाता है, कम्यूटेड वाले टैक्स के गवर्नमेंट एग्जेम्प्ट होता है, बाकी के केस में टैक्सेबल हो जाता है वन बाई थ्री और one by two actual receive with gratuity और विदाउट ग्रेजुटी। इसके बाद कहते हैं illustration previous the, uh, illustrate the pre provision income tax law relating the valuation of the following perquisites. आप बताइए interest free loan concessional rate पे, तो लोन की बात करते हैं, परक्विजिट्स, परक्विजिट्स क्या होता है? लोन। लोन मालिक ने अपने एम्प्लॉय को सस्ते रेट पे अगर इंटरेस्ट पे दिया, सपोज करो एसबीआई का रेट चल रहा है बारह परसेंट और मालिक ने आपको छह परसेंट पे लोन दे दिया, तो यानी कहीं ना कहीं आपका छह परसेंट फायदा हो रहा है, या बारह परसेंट चल रहा है मालिक ने आपको दो परसेंट पे दे दिया तो आपका फायदा कितना हो गया दस परसेंट, तो दस परसेंट आपका सैलरी का पार्ट होगा। अगर आपको फ्री में दे दिया तो कितना पार्ट होगा सर? पूरा बारह का बारह परसेंट सैलरी का पार्ट होगा। इंटरेस्ट कैलकुलेट करने का पूरा मेथड अलग होता है, आउटस्टैंडिंग महीने के एंड में जो होता है उसी पे, साल के एंड में जो होता है उसी के ऊपर इंटरेस्ट कैलकुलेट किया जाता है यहाँ पे, तो उसके अकॉर्डिंगली हम चलते हैं यहाँ पे। तो इंटरेस्ट फ्री या फिर कंसेशनल मतलब सस्ते रेट में, इंटरेस्ट फ्री मतलब आपसे इंटरेस्ट लिया ही नहीं गया, कंसेशनल रेट मतलब दस की जगह पे छह परसेंट चार परसेंट ऐसे दे दिया गया है, और एनी अदर मेंबर के लिए। तो सिंपल सी बात है। दूसरा बात करते हैं हम sale of movable assets, normal price, sale of movable assets, sale of movable assets, ध्यान दीजिएगा। सेल ऑफ मूवेबल एसेट्स की बात करें तो मूवेबल एसेट्स में क्या हो सकता है, स्पेशली लैपटॉप को बेचा जा सकता है, कार को बेचा जा सकता है, अदर एसेट्स, अदर एसेट्स में फ्रिज आ गया, रेफ्रिजरेटर आ गया, कूलर हो गया, और भी अदर चीजें होती है जो कि अदर एसेट्स के अंदर है। मालिक ने क्या करा, आपको बेच दिया सामान, मालिक ने आपको बेच दिया कि ये लो आप ले जाओ, तो आपको जब बेचा तो आपने कुछ पेमेंट किया, तो ऑब्वियस सी बात है दस हजार वाली चीज जो मार्केट में बिक सकती है, आप बहुत दिनों से काम कर रहे हो तो शायद मालिक आपको छह हजार में वो दे दे, तो कहीं ना कहीं आपका बीच का डिफरेंस चार हजार का बेनिफिट हो गया, दैट इज हमारा कॉल करेगा परक्विजिट्स। तो सर इसके अंदर अगर आपको लैपटॉप कंप्यूटर दिया जाता है तो बुक वैल्यू माइनस में सेल निकालना है। बुक वैल्यू निकालने के लिए आपको डेप्रिसिएशन लगाना पड़ेगा। डेप्रिसिएशन किस रेट से सर? पचास परसेंट। डेप्रिसिएशन किस रेट से सर? पचास परसेंट से लगेगा, ध्यान रखिएगा। डेप्रिसिएशन लैपटॉप पे आपको लगेगा पचास परसेंट। मोटर कार पे किस रेट से लगेगा सर? मोटर कार पे लगेगा बीस परसेंट। डब्ल्यू डी बी दोनों से कौन सा लगेगा? D W D B. Other assets के ऊपर कितना लगना है सर? दस परसेंट लगना है। कौन सा method? Straight line method. Other assets पे लगेगा स्ट्रेट लाइन मेथड। तो वही पे यहाँ पे कहा हुआ है कि किस तरीके से आप सारी चीजें निकालोगे, इसको लिखना है सर। आगे कहता है राइट शॉर्ट नोट करना है three of the following tax treatment in respect of earn leave encashment. Sir leave encashment के ऊपर हम बात कर लेते हैं। मैं फटाफट बोलता जाता हूं, आपको बस ध्यान से सुनना है, उसके बाद रीडिंग करनी है, सुनने के बाद तभी बेनिफिट मिलेगा, सिर्फ सुन के एग्जाम में नहीं लिख सकते सर आप। लीव एनकैशमेंट, लीव एनकैशमेंट की बात करें तो यहाँ पे हो सकता है कि ड्यूरिंग द जॉब मिले तो फुल्ली टैक्सेबल है, हो सकता है गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिले आफ्टर रिटायरमेंट तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है।
हो सकता है आपका प्राइवेट एम्प्लॉय, प्राइवेट एम्प्लॉय के केस में चार लिमिट देखनी होती है। एक इकलौता ये सेक्शन है जहां पे चार लिमिट आ जाता है, चार लिमिट एक्चुअल रिसीव। नंबर दो, मैक्सिमम तीन लाख रुपए तक एग्जेम्प्ट होता है। नंबर थ्री, टेन इंटू में average salary. Number four, unused leave leave unused leave divided by thirty into में एवरेज सैलरी आपका माना जाएगा। और इस तरीके से हम क्या निकाल सकते हैं सर, लीव का सैलरी के अंदर जो एग्जेम्प्टेड पार्ट होगा वो होगा। सरकार कहता है कि हम गवर्नमेंट के हिसाब से देखा जाए तो 30 दिन एक साल में हम लीव प्रोवाइड करते हैं, जो 30 दिन से ऊपर का होगा तो हम फिर भी कैलकुलेट किससे करेंगे सर, 30 दिन के अकॉर्डिंग ही करेंगे। सैलरी वाले चैप्टर में बहुत डिटेल में इन सभी का डिस्कशन किया हुआ है, आप जाइए जाके देख सकते हैं। जिनको और ज्यादा, जैसे जिनको लगता है ना कि सर ये समझ सा नहीं आ रहा, तो वो जाइए सैलरी वाले टॉपिक में वहां पे देख सकते हैं। सर इसके बाद कहता है पॉइंट नंबर वन के बाद tax treatment on sale of movable asset concessional nominal price. अभी बात किया था वही आ गया सेल ऑफ कंसेशनल प्राइस के ऊपर। यानी अगर मान लेते हैं हजार रुपए का सामान आपको अगर छह सौ रुपए में मिल जाए तो चार सौ रुपए आपके परक्विजिट्स माना जाएगा और इसके ऊपर एज ए सैलरी टैक्सेबल हो जाएगा। कौन बेच रहा है सर, एम्प्लॉयर बेच रहा है। Number C, tax treatment education allowances, education facility और बाय एम्प्लॉयर, ठीक है। तो एजुकेशन अलाउंसेस क्या होता है, एजुकेशन अलाउंसेस में होता है hostel expenditure allowance, children education allowance. यहाँ पे चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस में सौ रुपए पर बच्चा हमारा एग्जेम्प्ट हो जाता है, बाकी हमारा टैक्सेबल हो जाता है। और साथ के साथ हॉस्टल के अंदर तीन सौ रुपए पर बच्चा एग्जेम्प्ट होता है, बाकी टैक्सेबल। लेकिन यहाँ पे मैक्सिमम कितने बच्चे, बच्चे दो ही बच्चे ठीक हैं, दो से ज्यादा बच्चे होंगे उसको अलाउड नहीं किया जाएगा। एजुकेशन अलाउंस की बात करते हैं सर, एजुकेशन अलाउंसेस के बाद हम बात करते हैं एजुकेशन फैसिलिटी। कई बार एम्प्लॉयर क्या करता है, एजुकेशन फैसिलिटी देता है, जा अपने बेटे को जा इस स्कूल में डीपीएस के अंदर पढ़ा दे और इसकी फीस हम देंगे। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होता है, जब बच्चे को भेजा जाएगा तो उसका कितना आपका परक्विजिट्स माना जाएगा। अगर मालिक का स्कूल है तो आपके आसपास में सेम फैसिलिटी वाले जो स्कूल है उसकी फीस आपके बच्चे की फीस मानी जाएगा और वो सैलरी में एड ऑन हो जाएगा। लेकिन आप कहीं और पढ़ा रहे हैं तो जो एक्चुअल फीस है, अगर मालिक आपका स्कूल का नहीं है तो जो एक्चुअल फीस है वही टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन बच्चों की कोई लिमिट नहीं है यहाँ पे, मैक्सिमम आपका हजार रुपए एग्जेम्प्ट हो जाएगा पर चाइल्ड, हजार रुपए के बाद आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे टैक्सेबल हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं सर सी के बाद डी, इंटरेस्ट फ्री लोन, आपका इंटरेस्ट फ्री लोन और पांच लाख रुपए सेंसेड बाय द एम्प्लॉय, तो इसका क्या ट्रीटमेंट होगा, तो सर फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा जितना भी हमारा इंटरेस्ट लगेगा एज पर एसबीआई का रेट, याद रखिएगा एसबीआई का रेट होगा। Employee claim reimbursement two lakh treatment of wife hospital, तो अब यहाँ पे मेडिकल फैसिलिटी आ जाता है सर। मेडिकल फैसिलिटी आपका रीएम्बर्समेंट जितना भी होगा फुल्ली टैक्सेबल हो जाता है, अब एग्जाम नहीं मिलता। पहले पुराने जमाने में पंद्रह हजार रुपए तक एग्जाम मिलता था, वो चीजें खत्म हो गई है सर। अब बात करते हैं हम आगे सर, और क्या है सर, अगर हम मेडिकल ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो मेडिकल ट्रीटमेंट इंडिया में करवाता है तो तो भैया अगर रीएम्बर्समेंट होता है तो फुल्ली टैक्सेबल है, अगर रीएम्बर्समेंट नहीं होता गवर्नमेंट हॉस्पिटल में तो एग्जेम्प्ट है। मालिक ने अपने हॉस्पिटल में करवाया तब भी एग्जेम्प्ट है सर। अगर इंडिया से बाहर जाते हो तो डिपेंड करेगा जीटीआई, जीटीआई का मतलब ग्रॉस टोटल इनकम।
इंडिया से बाहर जा रहे हो तो आपका उतना ही खर्चा जो अप्रूव सेंक्शन करेगा कौन, आरबीआई, आरबीआई सेंक्शन करेगा। उसके साथ साथ आपके साथ दो लोग जाएंगे, कौन जाएंगे सर, आपके अटेंडेंट और एक आप। अगर दो लाख रुपए से ग्रॉस टोटल इनकम ज्यादा है तो फुल्ली टैक्सेबल, अदरवाइज वो क्या हो जाएगा, इकोनॉमिक क्लास का फेयर क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। इसका भी देखो ये सैलरी का ही है सारा, जिसने सैलरी कर लिया ये आता है उसको सर। अगले पॉइंट पे आ जाते हैं सर, आपका आंसर मैंने बताया एनकैशमेंट ऑफ लीव, इस पूरे का आंसर है। जिस बच्चों को पीडीएफ चाहिए अगेन मैं बोलूंगा पीडीएफ मैं अपलोड करने जा रहा हूं एप्लीकेशन पे, लिंक दे दूंगा शिक्षा धाम ऑफिशियल पे। आ, दूसरा जो हमारा एप्लीकेशन जो प्रिपेयर हो रहा है, क्योंकि वहां पे सर्वर का इशू चल रहा था तो वहां पे आ जाएगा, सभी वहां से डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ फॉर्मेट में भी इस नोट्स को। सर सारी लिमिट लिखी हुई है, लीव एनकैशमेंट की लिमिट जो कि मैंने आपको बता दिया सर। इसके बाद वैल्यू ऑफ परसेट का क्या कहता है, कंप्यूट एंड इलेक्ट्रिसिटी आइटम पे क्या क्या है, ये सारी चीजें बता दिया। मोटर कार फिफ्टी परसेंट, कार ट्वेंटी परसेंट और ये सारी बातें मैं डिस्कस कर चुका हूं ऑलरेडी, तो और ज्यादा टाइम नहीं लेना चाहता मैं। अगला क्वेश्चन आ गया sir, discuss tax treatment employ stock option plan. Sir ESOP, ESOP कई बार क्या होता है, ये होता क्या है सबसे पहले तो ये समझ लीजिए। मान लीजिए आप बहुत होनहार एम्प्लॉई हैं, बहुत ही अच्छा काम करते हैं, तो एम्प्लॉयर क्या कहेगा ना, आपको बोलेगा सर एक काम करो ना, फटाफट से आप ना आ, मेरे से पास से नौकरी छोड़ के मत जाओ, लेकिन अगर आप होनहार हो तो आपको कोई दूसरी प्राइवेट कंपनी इससे डबल सैलरी ऑफर कर सकता है, इससे ज्यादा सैलरी ऑफर करेगा, तो डेफिनेटली आप भी छोड़ के चले जाओगे। तो एम्प्लॉयर क्या कहता है, हम आपको शेयर्स देंगे, आप पांच साल नौकरी करो तब आपको ये शेयर सस्ते पे दिया जाएगा, और उस शेयर्स की वैल्यूएशन लाखों करोड़ों में भी हो सकती है सर। तो एम्प्लॉयर इस लालच में बोलता है कि यार पांच साल कर ही लेते हैं, इसका शेयर्स ले लेंगे फिर हम छोड़ के जाएंगे। तो धीरे धीरे एम्प्लॉय क्या होता है वहां पे, एम्प्लॉयर कह रहा हूँ, एम्प्लॉय क्या होता है वहां पे रुकने लग जाता है, तो यहाँ पे बेनिफिट मिल जाता है सर। वैल्यू ऑफ परक्विजिट्स, ये परक्विजिट्स का पार्ट होता है जितना भी कंसेशनल रेट में होता है, मैं पढ़ के बता देता हूँ। Value of perquisites in respect of ESOP, the value of specific specified security और स्वेट इक्विटी दोनों एक ही है, shall be fair market value specified security और equity share price date in which option exercise और एक्स आपका SSC as reduce by the amount actually paid. यानी सिंपल सी बात है, सरकार कंपनी क्या बोलेगी कि मेरा मार्केट प्राइस हजार का है, मैं आपको दो सौ रुपए में दे रहा हूं, तो कहीं ना कहीं आपको आठ सौ रुपए का फायदा जो कि टैक्सेबल हो जाता है, कहां पे जाके सर, सैलरी के अंदर टैक्सेबल हो जाता है, फॉर्मूला भी लिखा हुआ है। इसके बाद सैलरी में टैक्सेबल ड्यू बेसिस और रिसिप्ट बेसिस। सर सैलरी जो में टैक्सेबल ड्यू और receipt which ever is earlier, जो पहले होगा उसी पे टैक्सेबल होगा। पहले ड्यू हो गया तो उसके हिसाब से टैक्सेबल होगा, पहले रिसीव हो गया तो उसके हिसाब से टैक्सेबल होगा। इसके ऊपर डेडिकेटेड स्पेसिफाइड जो है पहली क्लास या दूसरी क्लास में देखेंगे ना ड्यू बेसिस, वहां पे बताया हुआ है। क्या कहता है, Tax on salary charge on the basis receipt और what is become due whichever is earlier, जो दोनों में से जल्दी होगा उस पे होगा। Following include the calculating any salary of employer SSC previous year whether paid in the previous year और not, any salary allowed him the previous year due that the previous year before due date या आफ्टर। यहाँ पे होता है last day of the month और first day of the month वाला कॉन्सेप्ट आएगा। तो ड्यू डेट, और देखो जैसे कि फॉर एग्जांपल समझो आपका सैलरी अगर मानते हुए मिलता है एक तारीख को, तो एक तारीख को जब सैलरी मिलेगा तो आपका पता है साल क्या माना जाएगा, मार्च से लेके मार्च, मार्च तो होगा नहीं, मार्च का तो मिलेगा नहीं, मार्च से लेके फरवरी माना जाएगा। लेकिन आपको सैलरी तीस को ही मिल जाता है तो आपका होगा तीस अप्रैल से लेके इकतीस मार्च तक का, तो उसके अकॉर्डिंगली आपका निकाला जाएगा ड्यू और एवरेज बेसिस पे। सर इसके बाद explain the briefly provision tax liability on house rent allowances, HRA. HRA के ऊपर होता है सर, क्या होता है ध्यान से सुनिएगा। हाउस रेंट अलाउंसेस अगर आपको मिलता है तो टैक्सेबल, सबसे पहले फुल्ली टैक्सेबल की बात कर लूं, अगर आप पेरेंट्स के साथ रह रहे हो, अपने घर में रह रहे हो तो फुल्ली टैक्सेबल है। अगर आपको एचआरए मिलता है दस परसेंट से कम आप रेंट पेड कर रहे हो या दस परसेंट के इक्वल रेंट पेड कर रहे हो तो फुल्ली आपका टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन अगर आप किराए पे रह रहे हो तो वहां पे देखना पड़ेगा सर, लिमिट है, तीन लिमिट है, एक्चुअल रेंट रिसीव और टेन रेंट पेड माइनस में ten percent of salary for retirement benefit. Salary for retirement benefit का मतलब होता है बेसिक सैलरी प्लस में डीए रिटायरमेंट बेनिफिट वाला plus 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 आपका कमीशन फिक्स परसेंटेज, और फिफ्टी और forty percent depend on the city. आपका चालीस परसेंट या पचास परसेंट अगर फोर मेट्रो सिटी में है आप तो वहां पचास परसेंट तक लेंगे बेसिक आप सैलरी फॉर रिटायरमेंट बेनिफिट का, बाकी केस में आप चालीस परसेंट लेंगे। ये हमारा एग्जेम्प्ट माना जाता है विच एवर इज लोअर। तो ये मैंने पूरी चीजें बता दी, डिटेल हमने बड़ी सारी चीजें डिस्कशन की हुई है किसके अंदर सर, अगेन सैलरी चैप्टर के अंदर। Discuss briefly the provision regarding the valuation rent free accommodation. Sir rent free accommodation की बात करते हैं फटाफट से। रेंट फ्री अकोमोडेशन की बात करें तो आपको मालिक ने घर दे दिया है फ्री में रहने के लिए। जैसे अब यहाँ पे दो कंडीशन हो सकता है, या तो मालिक का खुद का घर होगा, मालिक किराए पे लेके देगा। अगर मालिक का खुद का घर हुआ तो वहां पॉपुलेशन चेक करेंगे सर। अगर खुद का घर हुआ तो जितना आपने रेंट मालिक पेड कर रहा है और पंद्रह percent of the salary, salary का मतलब क्या होता है, basic salary bonus commission plus all taxable perquisites यहाँ पे ले लिया जाता है, और आपका डीए भी लिया जाता है रिटायरमेंट बेनिफिट वाला। पंद्रह परसेंट और actual receive whichever is earlier वो टैक्सेबल हो जाएगा। अगर दूसरा मालिक का खुद का वहां पॉपुलेशन चेक करोगे, वहां की पॉपुलेशन दस लाख है, पंद्रह लाख है या फिर पच्चीस लाख रुपए है, उसके अकॉर्डिंगली साढ़े सात, दस और पंद्रह परसेंट का स्लैब रेट दिया हुआ है जो कि हमारा लग जाएगा। तो इसको भी हमने डिस्कस किया हुआ है सैलरी के अंदर। आ, यहाँ पे देखिए इसके बाद आगे आ जाते हैं सर, ये हमारा यहाँ पे चैप्टर नंबर जो सैलरी तक का पार्ट हो जाता है हमारा खत्म। हम पूरे थ्योरी की बात कर रहे हैं तो वो हो जाता है हमारा पूरा खत्म।